तो यहां करें बता चुका हूं इसके गेर के बारे में तभी बाक्त आपको श्वागत करता हूं अलिन वन इस सार पर तो दोस्तो यह हमारा सेकेंड पार्ट आफ आवर 91 वेंटेज एक्स बाइसाइकल का इसका पार्ट वन था उन्बोक्सिंग वीडियो अगर अभी तक चेक हैं कहीं तो मैं लेंक डीसिक्रिशन में देंगА तरुसे जाके चेक कर सकते हैं हई यह हमारे सेकेंड पैंट में देने वाला हूं हम्द बैसेकल का रिव्यू और फर्स इंप्रेशन तो जरू से ये वीडियो लास तक देखें बिना स्किप के इस वीडियो में मेरा ओनेस्ट ओपिनियन देने वाला है हमरे बैसेकल के बारे में हर एक चीज बताऊँगा डिस ब्रेक और गेर के बारे में और सारे बाते भी बताने स्किफ माल आक्यां बीडियो पताऊँगा आपको के पचस करना चाहिए हमारी बैसेकल यह फिर नहीं सब्सक्स बनेट विश्टर करने से पहले आंसर तो बता नहीं पड़ेगा जिनको नहीं पता में इसके पार대 early क्या नाम था था तो हमारा वीक्टर 21 यान स्का नाम था So answer is The Frog who i have given the correct answer. So congratulations. So now without wasting any time, let's start today's video. So now let's talk about the handlebar. So let's talk about the handlebar. So now let's talk about the bicycle gear. It comes with Shimano's turn gear. So you've seen this one. This one is low. If you see this one then here is high. This is the bicycle 21 speed with my right hand side. वाला है back का और left hand side वाला है front का so right hand side में आते है seven gears and left hand side में आते है three gears इसका gear बहुत स्मूध है और काफी easily shift हो जाता है मैं जरू से बता सकता हूं कि यहां पर जो सीमानों के turning gear यूज किए गये वह काफी अच्छा है और काफी suitable भी है हमारी बाइसेकल के लिए दोस्तों इसमें आता है dual disc brake आगे भी है और पीछे बीडिस प्रेक के साथ आता है भी ब्रेक के तरफ से तो यह आप देख सकते हैं यहां पर ब्रांडिंग भी ब्रेक का यहां पर आपको थोड़ा जूम करके भी दिखा देता हूं तो देखिए तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यहां पर जो हैंडल पर ग्रीप यूज के वह काफी अच्छा है और बिल्कुल भी sweating नहीं होता है और अलुमीनियम का होता तो काफी अच्छा रहता क्यूंकि वह लाइट वेट है स्टील से बढ़ आगर हम इसको लुक वाइस देखे तो एकदम कूल है और बाकी सरे चीज में भी यह एक नमबर है हमरे ब्रेक में गियर में भी बहुत अच्छा है यहां पर हम देखेंगे तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले यहां पर में एक शनाप डाले वहां पर सब कुछ स्पेसिपिकेशन होगा अमारी बारे में अगर मेरे से कुछ गल्दी हो तो आप वस्पेसिपिकेशन को देख के समझ सकते हैं में में जो है मैं पहले आपको पढ़के बता देता हूं मेट्रियाल है कार्बन एचाई टेंसिल स्टील टीजी वेल्डे और फोक आता है 91 सस्पेंशन 60 mm ट्राफिल के साथ ब्रेक्स आता है जेके 7F आर मेकानिकल डिस ब्रेक्स और सिप्टिंग आता है गेर सिप्टिंग 21 स्पीड सीमानो एफ 500 डेराइलर आता है सीमानो के टर्ण सब्सक्राइब के साथ और रिम डावल वर्ल रॉस्प्री आलोई के साथ बाइक का वेट है 19.4 kg आटलाश फ्रेम हाइट है 18 x 45.7 cm और जो बाकी हो आप उसको पढ़ सकते हो तो भी बात कर लेते हैं लुक्स और डिजाइन के बारे में इसका कलर है गाइस देख सकते हो मैट के अधनе बलाइक के साथ माओर औरल रहे क्पी अॉसम में और इसका लुक और भी एनास कर देता हैं इसका कलर आग concert My Fright आ दे देख सब्सक्तूं सब्सक्राइब तो आपना सीट भी देख से काफी पूसन है और काफी सॉप्ट भी और यहां पर नीचे वैप साइट है नाइटी वान का और यहां पर निमर कल में 91 का प्राइंटिंग दिया गया है यहां पर सीट के नीचे हमने फिट किया है बैक रिफ्लेक्टर यह और एक बॉक्स में थे बॉक्स में इसको हमने बाद में फिट किया है तो आप देख सकते हो और इसमें आता है सीट अजस्टमेंट आपके हैट के हिसाब से आप इसको उपर नीचे भी कर सकते हैं मैं एक बार आपको करके भी दिखा देता हूं तो देखिए सिंप्ली यह लिवर को कुल करना है और इसको उपर नीचे आपके हैट के सबसे करना है उसके बाद यह लिवर को प्रेस करके लॉक करने और यह बिल्कुल भी मूब नहीं होगा और आपको एक कमफर्ट राइड भी मिल जाएगा तो दोस्तों यहां पर चेक कीजिए हैंडल बर के नीचे और वील के उपर यहां प तो यह एमटी भी कम फैडवाइक ज्यादा लगता है यह हमरा उंगली से भी बढ़ा है इसका टाया जैसे कि मैं आपको पहले भी बताया था इसका जो टच अप है कलर को मैट फिनिस में जो काफी अच्छा लगता है देखने में और फिल कलने में भी बहुत अच्छा लगत डाल और फ्रंट का विल फिट करना पड़ा है तो जरू से जाके अंबॉक्सिंग वीडियो में चेक करना फूल फिट वीडियो वहीं पर तो यहां पर देख सकते हो पीछे का टायर भी चेक कर सकते हैं यहां मेरे बाइस सैकल के साथ कोई भी मढगा नहीं आता है आपको पास नीचे आप देख सकते हो टेरोलर पे टारनी का ब्रांडिंग है और उसके साइड में लिखा है सीमानो उकुपाइड आभ इसका चेन भी देख सकते हैं आगे का और पीछे का और एक बात दोस्तों यहां मेरे बाइस सैकल के अंदर वाटर बोटल होल्डर भी नहीं आत और यहां पर बी 91 है बड़ में अस यहां लिखा गया है और यह और जिखने में कफ आप्रेटिव लगता है और यह पर चीज देख सकते हैं 27.5 लिख्वा उसका वील का साइज और उसके ऊपर लिखा गया है www.outdoors91.com यहां पर आप जाके चेक करके बाइक्स और बाइसेकल भी पर्चेस कर सकते हैं उसके उपर लिखा है 91 निमरकाल में और ठीक उसके उपर स्टार है उसके उपर हमारा इगल का सिम्बल है तो आप 91 के उपसेड में जाके भी बाइसेकल पर्चेस कर सकते हैं और यहां पर लिखा है 18 3.0 फैट टायर्स और उसके निचे 91 का ब्रांडिंग तो देख सकते हैं इतना ही है यहां पर थोड़ा कर लेते हैं हमारा सस्पेंशन टेस्ट तो देखिए तो काफी एजीली हमारा सस्पेंशन भी काम कर रहा है तो आप देखी सकते हूँ तो यह हमरा 91 का वेंटेज एक्स बाइसेकल मैंने पर्सेस किया इसके वेबसाइट से इसका वेबसाइट है www.outdoors91.com इसके वेबसाइट में आप जाके बाइक्स और हमरा 91 के बाइसेकल भी चेक कर सकते हैं इसका कोई पर्सनल 91 का आप नहीं है तो मैं लिंक डिस्क्रिशन मे दे दूंगा वेबसाइट का आप जरू से जाके चेक कर सकते हैं तो यहां पर अभी हमारा रिव्यू खतम होता है तो अभी चलते हैं एक छुटे से राइट के लिए अभी बजा आगा ना बिलू तो ना लेट गो फोर राइट विद आर वेड़ एक्स बैसाइकल मौसम बहुत है सुहाना और हमारा साइकल राइड भी है बहुत मसकाना तो दोस्तों यहां पर थोड़ा आफस्टकल भी ट्राइक लेते हैं यहां पर काफी इजली हमारा विंटेज एक्स चट चुका है और वही सेम आफस्टकल में हम ने उसको डाउन क्लाइम किया तो काफ है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि अब भी जो मैं हमारा बाइसेकल को राइड कर रहा हूं यह एकदम टॉप स्पीड है में से हमारा 21 स्पीड में चल रहा है और इसका गेज भी काफी अच्छे से सिप्ट हो रहा है यहां पर हमारा बाइसाइकल काफी में भी देख लो एकदम ब्रिफ्ट होके गया है मैं डेफिनेटली यह बताना चाहूँगा कि आपको जरू से पर्चेस करना चाहिए हमारा 91 का वेंटेज एक्स बाइसाइकल यह सब चीज में हमारा मस्ट है कियर में डिस ब्रेक सस्पेंशन में भी बहुत अच्छा है और बाकी सारे चीज में भी बहुत अच्छा है आपक जो जो भी चाहिए हमारे बैसे को पर ब्रेक टेस्ट गिर टेस्ट जो भी आपको पूछना है आप कोमेंट सेक्ष्ण ने बता सकते कॉमेंस से जरू से कमेंट करके जानाव मेरे वीडियो में में लाइक टर्गें अर्ग्ट अहं एक होप सो यू विल कॉमेट दिस दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो नीचे आपको एक रेड़ कल का सब्सक्राइब बटन देख रहा है उसको प्रेस करके हमारा फ्रामिली का मेंबर बन जाईए तो एसे ही प्यार और सपोर्ट दिखाते रहे हैं और मैं आपके लिए इसे ही इंट्रेशन वीडियो आगे भी लाता रहूँगा प्रामिली का सब्सक्राइब बना प्रामिली का सब्सक्राइब